Good morning students, this is EBS online class, so open your EBS book page number 25. In our last class we had discussed about Central Plato, हमने Central पठार के वारे में डिस्कस किया था. So today we will start from the Dukkan Plato, Dukkan का पठार. The Dukkan Plato, the largest Plato in India, जो Dukkan Plato है, वह इंडिया का सबसे largest Plato है. Is shaped like a triangle, और उसकी shape किस तरह की है? उसकी shape एक triangle की तरह है. जो Dukkan Plato है, सबसे लंबा पठार, उसकी shape triangle की तरह है. The western ghat lies, lie to the west, जो western ghat है, वह इसके west की तरफ है, west पस्चिम की तरफ है. Of the Plato, and are a long, continuous range of hills, comprising the Nilgiris, the Anomali, and the Cardamom hills. जो western ghat है, जो की west की तरफ है, वह एक long, लंबा, continuous, लगातार, range of hills, पहाडियों की श्रंखला है. जो western ghat है, west की तरफ, वह उसमें एक लंबी, लगातार, पहाडियों की श्रंखला है, comprising, जिसमें शामिल है, जिसमें कौन-कौन सी पहाडियों शामिल है, Niliri hills, Anomali की पहाडियों, और Cardamom पहाडियों, ओके? The eastern ghat towards the east, जो eastern ghat है, वह इस्ट की तरफ है, और a smaller hill, वो क्या है? उसमें छोटी पहाडियों है, hill range छोटी पहाडियों की श्रंखला है, and are not continuous, और वह लगातार, लंबी भी नहीं है, तो इस तरह से दक्कन प्लेटों में, East की तरफ भी पहाडिया है, और West की तरफ भी पहाडिया है, जो West की तरफ पहाडिया है, वो लंबी है, लगातार है, और एक स्टंखला है, जबकि East की तरफ जो पहाडिया है, वह छोटी है, और continuous नहीं है, ओके? there are four major rivers in this reason यह जो reason है यह जो छेतर है इसमें चार में नदिया है they are the कावेरी, गौदावरी, पृष्णा and महा नदी और वो नदिया कौन-कौन सी है कावेरी, गौदावरी, पृष्णा और महा नदी these rivers rise in the west यह जो नदिया है वो west में निकलती है उद्ती है and flow into the bay of bengal और किधर बहती है bay of bengal की तरफ इधर बहती है देखे, इधर से निकलेगी और इधर बहेगी इधर से निकलेगी और इधर बहेगी this is because the plato slops from the west to the east यह इसलिए क्योंकि यह जो पठार है इसका ढाल किधर है slops, ढाल इस पठार का ढाल west से east की तरफ है since these rivers receive water from the rain जब यह नदिया since जब यह नदिया receive water पानी प्राप्ट करती है from the rain बारिश से जब यह नदिया पानी प्राप्ट करती है the volume fluctuates from season to season तो इनका जो वाल्यूम है इनका जो पानी की जो मातर है वह fluctuates from season to season कम ज़्यादा होती रहती है मतलब उतार चड़ाव चलता रहता है पानी का depending on the amount of rain received देखिए अगर इस नदियों में पानी कम आएगा तो इनका ढाल कम रहेगा और अगर इन नदियों में पानी ज़्यादा आएगा तो यहाँ पानी ज़्यादा रहेगा बारिश के पानी पर इन नदिया dependent रहती है the rivers on the west coast are short जो west coast है जो पस्षिम की तरफ का किनारा है इन नदियों का वह short वह छोटा है and swift और तेज है and do not end in deltas और उसका end deltas में नहीं होता है बतलत उन नदियों के किनारे पे जो भूमी होती है वह दलजल नहीं होती है whereas on the east coast जबकि east की तरफ का जो किनारा है many rivers from deltas वहाँ की जो mostly rivers है वो delta बनाती है this is the reason why there are more ports यही reason है कि वहाँ पर ज़्यादा बंदरगा है port बंदरगा and natural harbors or natural बंदरगा है in the west than in the east किदर है west की तरफ ज़्यादा बंदरगा है ports है east की तुलना में east में कम है और west में ज़्यादा है यह देखिए आपके rivers गोदावरी, प्रिष्णा, कावेरी, तापी, चंबल, ठीक है स्वान इस तरह से आपकी rivers है इधर Bay of Bengal है और इधर AirbnbC अरब सागर है